देखा आपने कैसे बदलती है किस्मत। आपके आसपास भी कुछ लोगों के साथ ऐसा ही हुआ होगा, गरीबी दूर हुई होगी, झोपड़ी महल बन गई होगी, लेकिन आप सोचते हैं कि ये आपके साथ क्यों नहीं होता। तो चलिए आज आपको पावर्टी, गरीबी से धनवान बनने वाली लक्ष्मी के खास उपाय बताने जा रही हूँ। आज मैं आपको माँ लक्ष्मी की वो अचूक साधना बताऊंगी जिसे अगर ठीक से कर लिया तो फिर आपको धनवान बनने से, भाग्य बढ़ाने से कोई नहीं रोक पाएगा। बहुत ध्यान से सुनिएगा। आपके घर से जुड़ी 14 वास्तु टिप्स दूंगी जो गरीबी को भगाती हैं, और आपको वो तरीका भी बताऊंगी जिससे आपके घर आने वाला मेहमान खुश होगा। मेहमान खुश होगा तो माँ लक्ष्मी अपने आप खुश हो जाएंगी। शो की शुरुआत करते हैं आज के पहले महा उपाय के साथ। सवाल ये है, ध्यान से सुनिए। अच्छी नौकरी मिलने में क्या अच्छी जॉब पाने में आपको दिक्कत आ रही है? ऐसे में थोड़ा कहीं पे कुआं ढूंढिए, आते जाते ट्रैवल करते समय उसमें थोड़ा सा दूध डालें। ध्यान रहे कुएं में पानी होना चाहिए। और साथ साथ काला कपड़ा किसी ज़रूरतमंद को दान दें। छह मुखी रुद्राक्ष की माला 108 मनकों वाली आप पहन सकते हैं या अपने साथ में रखिए उसको। मैं आपको हर शुक्रवार लक्ष्मी जी के 21 नाम बता रही थी। कुल 108 नाम हैं जिन्हें जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी था। आज आखिरी के 23 नाम जान लीजिए, नाम नोट कर लीजिए, फिर आपको बताऊंगी इन्हें कैसे जपना है। माँ का एक नाम है स्त्रैण सौम्या, यानी कि महिलाओं पर अच्छाई बरसाने वाली। शुभ प्रभा, जो शुभता प्रदान करती हूँ, जो शुभ हो। माँ का एक और नाम है नपवेश्व गाथानंदा, यानी कि महलों में जो रहती हूँ। माँ का नाम है वर लक्ष्मी, यानी कि समृद्धि की दाता। वसुप्रदा, धन को प्रदान करने वाली। शुभा, जो शुभ की देवी हो। हिरण्य प्राका, सोने में बनी हुई। माँ का नाम है समुद्र तनया, महासागर की बेटी। जया, विजय की देवी। मंगला, सबसे शुभ देवी, देवता या देवी। विष्णु वक्ष, जिसके सीने में भगवान विष्णु रहते हों। विष्णु पत्नी, भगवान विष्णु की पत्नी। प्रसन्नाक्षी, जीवंत आंख वाली। नारायण समाश्रिता, जो भगवान नारायण के चरण में जाना चाहता है। दरिद्रयाध्वंसनी, गरीबी समाप्त करने वाली। देवलक्ष्मी यानी कि देवी। सर्वपद वनिवारिणी यानी कि दुखों को दूर करने वाली। नव दुर्गा, दुर्गा के सभी नौ रूप। महाकाली, काली देवी का एक रूप। ब्रह्मा विष्णु शिवात्मिका, ब्रह्मा विष्णु शिव के रूप में देवी।
त्रिकाल ज्ञान संपन्ना, यानी कि जिसे अतीत, वर्तमान और भविष्य के बारे में सब पता हो। और माँ का आखिरी नाम है भुवनेश्वराय, ब्रह्मांड की देवी। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको माँ के 108 नाम जो मैंने आपको बताए हैं, इनका जाप कैसे करना है। आप माँ के नाम का जाप पढ़कर भी कर सकते हैं, आप माँ का नाम का जाप ज्योति के सामने प्रज्वलित करके भी कर सकते हैं, घर के मंदिर में भी कर सकते हैं और अपनी हैंडराइटिंग में इनके नाम लिख के मंदिर में चिपका भी सकते हैं। मेरे पास कई तरह के दर्शकों के सवाल आते हैं जिन्हें बच्चों की मेमोरी अच्छी नहीं है। सबसे पहले तो मैं आपको सबसे रिक्वेस्ट करूंगी कि अपने बच्चों पर बेवजह का दबाव ना डालिए, उन्हें अपने हिसाब से ग्रो होने दीजिए। लेकिन अगर आप कुछ करना ही चाहते हैं तो कुछ उपाय बता रही हूँ, बिना प्रेशर डाले ये उपाय कीजिए, कुछ ही दिनों में फ़र्क देखिएगा। सुबह 5 बादाम के साथ थोड़ी सी मिश्री और मलाई को सूर्य की किरणों के आगे छन्नी से ढककर रख दीजिए। दो-दो घंटे बाद इन सबको पीस कर खिला दीजिए। सूर्य की किसी भी मंत्र जैसे कि ओम सूर्याय नमः, ओम भावने नमः, ओम आदित्याय नमः, ओम भास्कराय नमः का जाप सुबह 108 बार करें। 5 मुनक्के और 5 बादाम लें, इन्हें धीरे धीरे मुंह में चबाएं, साथ ही गर्म दूध पिएं। सौंफ, मिश्री और नारियल के कुछ पीसेस लें, इन्हें मिलाकर दिन में 2-3 बार खाएं। शो में इतनी सारी बातों के बीच में आपको बताते हैं आज का दूसरा महा उपाय क्या है। सवाल क्या है, ध्यान से सुनिए। क्या बिजनेस में नुकसान हो रहा है और आपका झगड़ा चल रहा है, ऐसे में आप क्या करें? थोड़ा सा कच्चा कोयला बहते पानी में बहा दीजिए। वैसे तो पानी के पास ही छोड़िए, नदी को ख़राब नहीं कीजिए, लेकिन इतना थोड़ा सा ही रखना है, ठीक है, ताकि अगर डालना भी हो तो एक चुटकी भर डालिएगा, इससे ज़्यादा नहीं, ताकि पानी गंदा ना हो। इससे आपके कारोबार को फ़ायदा होने लगेगा। याद रखिएगा, कभी भी कुदरत को नुकसान पहुंचाने से भगवान आपसे प्रसन्न नहीं हो सकते। नेचर को सुरक्षित रखिए, इसकी केयर कीजिए, भगवान आपसे खुश रहेंगे। आज हम बात करेंगे दरिद्रता नाश करने वाली बातों की। और जब ये बात हो ही रही है तो मैंने सोचा क्यों ना आपको ऐसी साधना के बारे में बताया जाए जिससे पावर्टी आपके घर के बाहर चली जाएगी। अगर आपने ये ठीक से कर ली और माँ लक्ष्मी प्रसन्न हो गई तो आपको धनवान बनने से कोई नहीं रोक सकता। सुबह जल्दी उठकर आपको नहाने के बाद सफ़ेद कपड़े धारण करने हैं, सफ़ेद ही आसन लगाना है और उस पर उत्तर की ओर मुंह कर कर आपको बैठ जाना है। अब अपने सामने ज़मीन पर सफ़ेद वस्त्र बिछाएं, इस पर अक्षत से माँ महालक्ष्मी का बीज मंत्र ह्रीम लिखें। उस पर कितनी भी मुखी एक रुद्राक्ष स्थापित करें, कोई भी कोई भी अपनी पसंदीदा मुखी रुद्राक्ष स्थापित करें। गुरु तथा गणेश पूजन करें। अब रुद्राक्ष का भी अच्छे से पूजन करें। जो मंत्र बताने जा रहे हैं इसको पढ़ते जाएं और अक्षत चढ़ाते जाएं। कम से कम आपको ऐसा 21 बार करना है। देवी आवाहन मंत्र लिखिए।
बहुत आराम से बोलूंगी ताकि आप अच्छे से नोट कर सकें, आपको परेशानी ना हो। ओम ह्रीम श्रीम ह्रीम महालक्ष्मी इगाच्छ मम सकल दारिद्राय नाशाय नाशाय ह्रीम श्रीम ह्रीम ओम। मंत्र जपने के बाद रुद्राक्ष का अच्छे से पूजन करके मिठाई का भोग लगाइए। इस समय तिल के तेल का ही दीपक जलाइए। अब आपको करना यह है कि बिना किसी माला के गोपनीय मंत्र का लगातार दो घंटे तक जाप करना है, लेकिन जाप करते समय लगातार अक्षत रुद्राक्ष पर अर्पण करते रहें। इस साधना के बाद जो भी भोग आपने लगाया है उसे खुद खा लीजिए, किसी को नहीं दीजिए। इसके बाद रुद्राक्ष को स्नान कराकर लाल धागे में पिरोकर अपने गले में धारण कर लीजिए। जितने अक्षत जो पूजन या मंत्र जाप करते समय आपने जो अक्षत चढ़ाए थे उसे किसी वस्त्र में बांधकर दक्षिणा के साथ किसी देवी मंदिर में रखाइए और अपनी दरिद्रता नाश करने की प्रार्थना भी कीजिए। आप देखेंगे महालक्ष्मी आपसे प्रसन्न होंगी और पैसे कमाने के रास्ते कहीं ना कहीं से बनते चले जाएंगे। अगर आपके पास पैसा आने लगे तो बुरी नज़र लगने वाले भी मिल ही जाएंगे। इससे बचने के लिए ज़रूरत है आपको बुरा करने वालों से बचना। कुछ खास उपाय करने हैं, वो कौन से अचूक उपाय हैं आइए जानते हैं। थोड़ी सी हल्दी को आपको मंत्र से अभिमंत्रित करना है। मंत्र मैं आपको बताऊंगी। अभिमंत्रित कर कर इसको आग में इस तरह छोड़ें कि इसका धुआं जिसके बारे में बुरा सोचा जा रहा है उसकी तरफ जाए, इस यानी कि घर के बाहर की तरफ जाए। इस हल्दी को बाण मंत्र भी कहा जाता है। मंत्र नोट कीजिए, बहुत आराम से पढ़ रही हूँ ताकि आप नोट कर सकें। हल्दी गिरी बाण बाण को लिया हाथ उठाए, हल्दी बाण से नीलगिरी पहाड़ थराए। ये सब देख बोलत वीर हनुमान, आज्ञा कमरू कामाक्षा माई, आज्ञा हांडी की चंडी की दुहाई। ध्यान रखिए, इससे आपका फायदा होगा लेकिन किसी का नुकसान नहीं होगा, क्योंकि मैं कभी भी किसी के नुकसान वाला कोई भी उपाय नहीं बताती हूँ। आपका बचाव जरूर हो जाएगा। अब जरा आज के तीसरे महा उपाय की बात कर लेते हैं। ध्यान से सुनिए। क्या नौकरी जाने का खतरा है? अगर आपकी नौकरी जाने वाली है या ऐसा खतरा है, आप नहीं चाहते हैं, फिर आपको ट्रांसफ़र के ऑर्डर आने वाले हैं, तो आप क्या करें? आप पाँच ग्राम डली वाला सुरमा लीजिए, उसे किसी वीरान जगह पे गाड़ दीजिए। ख्याल रहे कि जिस औजार से आपने ज़मीन खोदी है उस औजार को वापस ना लाएं, उसे वहीं फेंक दें। दूसरी बात जो ध्यान रखने वाली है वो ये कि सुरमा डली वाला हो और साथ एक ही डली लगभग पाँच ग्राम की हो, एक से ज़्यादा डली नहीं होनी चाहिए।
आज आपकी दरिद्रता दूर करना यानी कि पावर्टी दूर करने वाली जानकारी मैं दे रही हूँ। आपको जानना चाहिए कि ये गरीबी, दरिद्रता आपके घर के वास्तु की वजह से भी होती है और इसे दूर किया जा सकता है। ये कैसे होगा वो जानिए। अगर प्रवेश द्वार जमीन से रगड़ खाता हुआ खुला या बंद हो तो बहुत कष्ट के बाद धन आगमन होता है। उत्तर दिशा की ओर ढलान जितनी ज्यादा अधिक होगी संपत्ति में उतनी ही वृद्धि होगी। अगर कर्ज से ज्यादा परेशान हैं तो ढलान ईशान कोण की ओर करा दें, कर्ज से मुक्ति मिलेगी। उत्तर पूर्व भाग में भूमिगत टैंक या टैंकी बना दें। टैंकी की लंबाई, चौड़ाई, गहराई अनुरूप से, मतलब टैंक जितनी गहरी होगी उतनी इनकम बढ़ेगी। आग्नेयी कोण में धन रखने से आमदनी से ज़्यादा खर्चे बढ़ जाते हैं और कर्ज की स्थिति बनती है। दो ऊंचे भवनों से घिरा हुआ भवन या भारी भवनों के बीच दबा हुआ भवन, वो ऐसी जगह खरीदने से बचें, क्योंकि जो दबी हुई जगह होती है वो गरीबी और कर्ज का सूचक है। दक्षिण पश्चिम और दक्षिण दिशा में भूमिगत टैंक, कुआं या नल होने पर घर में दरिद्रता का वास होता है। पूर्व और उत्तर दिशा में भूल कर भी भारी वस्तु ना रखें, अन्यथा कर्ज हानि होने और घाटे होने का सामना करना पड़ेगा। कोई भी कोना कटा हुआ ना हो, ना ही कम होना चाहिए। गलत दीवार से धन का अभाव हो जाता है। भवन के मध्य भाग में अंडरग्राउंड टैंक या बेसमेंट ना बनवाएं। घर में टूटे फूटे बर्तन, टूटी हुई खाट नहीं होनी चाहिए, ना ही टूटे फूटे बर्तनों में खाना खाएं, इससे दरिद्रता बढ़ती है। वास्तुशास्त्र के अनुसार ईशान ऊंचा हो और नेत्र कोण यानी कि साउथ वेस्ट कोण नीचा हो तो निर्धनता रहती है। ईशान दिशा में सीढ़ियां ना हो। मकान का मध्य भाग थोड़ा ऊंचा रखें, इसे नीचा रखने से बिखराव पैदा होता है। देखिए, माँ लक्ष्मी आपसे तभी खुश होंगी जब आपके घर आने वाले मेहमान की पूरी तरह से आओ भगत होगी, वो सेटिस्फाई हो जाएगा। इसीलिए आज आपको आपके खाने से लेकर मेहमानों को अटेंड करने का सबसे बढ़िया तरीका बताने जा रही हूँ, ध्यान से सुनिए। आप मेज़बान हैं, इसका मतलब ये नहीं कि आप बस किचन के ही होकर रह जाएं, सिर्फ खरीदारी में समय नहीं बिताएं, बल्कि आपको तो अपनी खुद की पार्टी में भी खूब मस्ती करनी चाहिए। इस तरह आप अपने मेहमानों के साथ समय भी बिता पाएंगी। 25 डिश बनाने से अच्छा होगा कि आप सिर्फ 5 डिश बनाएं, पर खाना टेस्टी होना चाहिए। कोशिश करें कि ऐसी डिश परोसें जो हट के हो, ताकि मेहमान लंबे समय तक आपकी मेज़बानी भूल ना पाएं।
खाने के बीचों बीच उन्हें बार बार और खाने के लिए पूछिए। खाने के बाद कुछ मीठा परोसना ना भूलें। घर को चमकाने से ज़्यादा ज़रूरी है कि वो साफ सुथरा हो। ऐसा नहीं कि आप तरह तरह की डेकोरेशन कर दें और दीवारों पर जालें चिपके हों। मेहमान दो आए या बीस, हमेशा खाना थोड़ा ज़्यादा बनाएं। ज़्यादा खाना तो चल जाएगा, लेकिन खाना कम पड़ गया तो आपको शर्मिंदा होना पड़ेगा। मेहमानों के साथ अगर बच्चे हैं तो उनके खाने पीने के लिए अलग से इंतज़ाम करें। घर में हमेशा टॉफ़ी चॉकलेट रखें। बच्चे खुश तो बड़े खुश, और फिर लक्ष्मी भी आपसे ज़रूर प्रसन्न हो जाएंगी। चलिए अब आपको आज का चौथा महा उपाय क्या है ये बता देती हूँ। सवाल ये है कि क्या आप किसी बड़े संकट से घिरे हुए हैं? ऐसे में संकट से बचने के लिए भगवान श्री गणेश की मूर्ति पर कम से कम 21 दिन तक थोड़ी थोड़ी जावित्री चढ़ाइए। लेकिन याद रखिए, ये उपाय तभी कारगर होगा जब आप इसे सच्चे मन से करेंगे और आपके मन में छल कपट नहीं होगा। आइए बात करते हैं आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप का। देखिए, माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए अपने घर की एंट्रेंस पर पानी के अंदर, अगर आपके घर की नॉर्थ या ईस्ट एंट्रेंस है, पानी डालकर आप उसमें खूबसूरत कमल के फूल छोड़ सकते हैं। आप आर्टिफिशियल फ्लावर भी डाल सकते हैं। इससे भी आपके घर प्रॉस्पेरिटी अट्रैक्ट होती है। फेसबुक पर प्रीति वर्मा ने हमारे साथ अपनी प्रॉब्लम शेयर की है। प्रीति के पेरेंट्स बहुत परेशान हैं क्योंकि उनकी शादी के लिए कोई अच्छा लड़का नहीं मिल रहा है। वो उपाय जानना चाहती हैं। देखिए, शादी के उपाय प्रीति मैं आपको लगातार बताती ही रहती हूँ। आप एक काम कीजिए, आप राधा कृपा कटाक्ष का पाठ शुरू कर दीजिए और नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में उड़ती हुई चिड़िया की फोटो लगा दीजिए। जल्दी ही अच्छा योग बनेगा। एंटरटेनमेंट की बात बाद में, पहले आपके कल फ्यूचर की बात। क्या करें कल अपनी राशि के हिसाब से, छोटी सी चीज़, छोटी सी टिप जिससे कल का दिन हो बहुत अच्छा। सबसे पहले मेष राशि की बात। मेष राशि के लोग, गलत काम करने से बचना है आपको। लक साथ दे रहा है आपका 52%। वृषभ राशि वाले लोग, तांबा और गेहूं का दान करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 67%। मिथुन राशि वाले लोग, लक्ष्मी जी की पूजा जरूर करें आप। किस्मत साथ दे रही है आपका 74%। कर्क राशि वाले लोग, मंदिर में सरसों के तेल का दान कीजिए। भाग्य साथ दे रहा है आपका 63%। सिंह राशि वाले लोग, चिड़िया को बाजरा खिलाइए। किस्मत साथ दे रही है आपका 67%। कन्या राशि वाले लोग, कल आप सूर्य को मिश्री वाला जल चढ़ाएं। लक साथ दे रहा है आपका 62%। तुला राशि वाले लोग, जरूरतमंदों को खाना खिलाइए। भाग्य साथ दे रहा है आपका 70%।
वृश्चिक राशि वाले लोग हनुमान चालीसा का पाठ करें कल। लक साथ दे रहा है आपका 73 परसेंट। धनु राशि वाले लोग शिवजी की उपासना कीजिए। लक सपोर्ट कर रहा है आपको 79 परसेंट। मकर राशि वाले लोग मां से आशीर्वाद लीजिए। भाग्य साथ दे रहा है आपका 65 परसेंट। कुंभ राशि वाले लोग कान के पीछे काला टीका लगाएं। लक सपोर्ट कर रहा है आपको 60 परसेंट। मीन राशि वाले लोग मंदिर के दान पात्र में पैसे दान करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 63 परसेंट। बात करते हैं आज के पांचवें महा उपाय की। क्या आपको कर्जे से मुक्ति नहीं मिल रही है? सैटरडे के दिन अपनी हाइट जितना काला धागा लेकर एक नारियल के ऊपर लपेट दीजिए। नारियल को श्रद्धापूर्वक जल के पास छोड़ दीजिए, आपको सोल्यूशन मिलेगा। कल है शनिवार, कल हम बात करेंगे शनि के और नशे के कनेक्शन की। अगर आपके परिवार में कोई भी नशे का शिकार है, चाहे वो सिगरेट, शराब या पान मसाला हो, हमारा कल का शो ज़रूर देखें, इस पर बात करेंगे। अभी मुझे इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care.